तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि html में table tag क्या होता है, हम इसको क्यों यूज़ करते हैं और इसका क्या फ़ायदा है। आइए डिटेल में बात करते हैं। तो गाइस ये एक प्रैक्टिकल एग्जांपल आपके सामने मौजूद है। जब भी आप लोगों ने अपनी वेबसाइट में एक table दिखाना हो, एक टेबुलर फॉर्म में डाटा दिखाना हो, मान लें कि आप लोगों ने एक स्टूडेंट का डाटा दिखाना है और उस डाटा में बेसिकली स्टूडेंट का नेम होगा, उसकी क्लास होगी और उसका सेक्शन होगा और उसका रोल नंबर होगा, तो इस तरह के काम में आप लोग बेसिकली table tag का यूज़ करते हैं। तो आई होप गाइज आपको इसकी समझ आ गई होगी। तो गाइज table दिखाने के लिए बेसिकली हम लोग table tag का यूज़ करते हैं जो कि table को रिप्रेजेंट करता है html में। और गाइस table tag बेसिकली आगे दो चीज़ों में डिवाइड होता है, रोज में और कॉलम्स में। और इन रोज और कॉलम के लिए html में अलग-अलग टैग्स यूज होते हैं जो कि मैं आपको थोड़ी देर तक पढ़ाने वाला हूँ। तो गाइस कुछ टैग्स हैं जो कि बेसिकली table tag के अंदर यूज किए जाते हैं। तो पहले मैं आपको उन टैग्स के बारे में पढ़ा देता हूं ताकि जब मैं उनको यूज़ कर रहा हूं तो आपको समझ आ चुकी हो कि हम लोग ये क्यों यूज़ कर रहे हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा टी एच tag. तो guys T H tag basically H T M L की table की हेडिंग को रिप्रेजेंट करता है। जैसा कि आप लोग इस एग्जाम्पल में देख सकते हैं कि जो क्लास नेम, ये जो टाइप, ये जो आवर्स, ये जो लिखा हुआ है ट्रेनर, स्पोर्ट्स, ये बेसिकली table की हेडिंग है। तो इसको आप बेसिकली टी एच tag के अंदर लिखोगे। थोड़ी देर तक गाइस मैं आपको सब कुछ प्रैक्टिकली करके दिखाने वाला हूं, तो इसके लिहाज से आपने ज़रा भी परेशान नहीं होना। तो गाइस इसके बाद है tr tag. तो गाइस table में बेसिकली रोज बनाने के लिए हम लोग tr tag का यूज़ करते हैं। जैसा कि आप लोग ये देख सकते हैं कि जितनी भी जो रोज हैं ये बेसिकली tr tag को यूज़ करके बनाई गई हैं। और गाइस इन रोज में बेसिकली डाटा को इंसर्ट करने के लिए हम लोग td tag का यूज़ करते हैं। और मे बी गाइस अभी आपको इसकी समझ ना आ रही हो, लेकिन जब थोड़ी देर तक मैं आपको इसको सारा कुछ प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा तब आपको इसकी बिल्कुल क्लैरिटी हो जाएगी। तो आपने इसके लिहाज से ज़रा भी परेशान अभी नहीं होना। तो गाइस आप समझ लें जैसा कि ये एक table है और हम लोगों ने इसको एक table tag के अंदर रैप कर दिया है, तो हेडिंग के लिए आप लोग बेसिकली इस तरीके से टी एच tag का यूज़ करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था हेडिंग के लिए हम लोग टी एच tag को यूज़ करते हैं। अब बेसिकली गाइज अगर आपको ये रो चाहिए तो आप लोग बेसिकली एक tr tag लेंगे और इस tr के अंदर बेसिकली आप लोग td tag का यूज़ करेंगे इसके अंदर डाटा इंसर्ट करने के लिए। इसी तरीके से अगर आपको एक और रो चाहिए हो गई तो आप एक और tr tag लेंगे और उसके अंदर बेसिकली td tags लिखेंगे। तो आइए गाइज अब मैं आपको इसको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं ताकि आपको इसकी ज़्यादा बेहतर समझ आ जाए। तो गाइज ये html का बेसिक सिंटैक्स आपके सामने मौजूद है। अगर आपको नहीं पता html का बेसिक सिंटैक्स क्या होता है तो मैं वो भी पढ़ा चुका हूँ, आप मेरा वो वाला लेक्चर देख सकते हैं। तो गाइज जैसा कि मैंने आपको बताया था, सबसे पहले हम लोग बेसिकली table tag लेंगे। तो गाइज table tag के अंदर बेसिकली मैं अपना टी एच tag लूँगा और मेरी पहली हेडिंग होगी table की नेम। इसी तरीके से मैं इनको कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ नीचे। दूसरी होगी रोल नंबर और तीसरी गाइज हम लोग कर लेते हैं क्लास। तो गाइज इसको मैं सेव करता हूँ और आपको ब्राउज़र में जाके दिखाता हूँ। और बूम गाइज आप देख सकते हैं जो हमारी हेडिंग थी table की वो बेसिकली आ चुकी है। इसके बाद गाइज बेसिकली मैंने अपनी एक रो इंसर्ट करनी है, tr tag लूँगा और tr tag के अंदर बेसिकली मैं अपना एक td tag लूँगा। और तो गाइज इसके अंदर बेसिकली मैं लिखूंगा पहले नेम, नेम हम लोग लिख लेते हैं जॉन, इसी को कॉपी करके मैं नीचे दो दफ़ा पेस्ट कर देता हूँ और रोल नंबर मैं लिख लेता हूँ 10 और क्लास लिख लेता हूँ ए और इसको सेव करके आपको ब्राउज़र में जाके दिखाता हूँ। और बूम गाइज आप देख सकते हैं जो हमारा नेम था पहले वो जॉन आ चुका है, रोल नंबर 10 आ चुका है और क्लास ए आ चुकी है। इसी तरीके से अगर मैं चाहता हूँ कि मैं एक और टी आर बनाना तो मैं इसी को कॉपी करूँगा और यहाँ पर नीचे पेस्ट कर लूँगा। और यहाँ पर अगर मैं चाहूँ तो मैं अपना नेम जो है वो चेंज कर सकता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ एलन और रोल नंबर 12 और क्लास बी। और गाइज इसको ब्राउज़र में जाके देखते हैं और बूम गाइज आप देख सकते हैं जो मेरा नेम था वो एलन, रोल नंबर 12 और क्लास बी भी आ चुका है। तो गाइज जैसा कि आप लोगों ने देखा है जो आप लोग का table है वो तो बेसिकली बन चुका है, लेकिन इस table पे कोई भी बॉर्डर नहीं है। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि इस table पे बेसिकली हम लोग बॉर्डर अप्लाई कर लें तो उसके लिए बेसिकली एक एट्रीब्यूट होता है बॉर्डर के नाम से, आइए उसको लगा के देखते हैं। तो गाइस table का एक एट्रीब्यूट है जैसा कि मैंने आपको बताया है बॉर्डर के नाम से, और मैं यहाँ पर लिखूंगा 1 और इसको सेव करता हूँ। और बूम गाइज आप देख सकते हैं जो हमारे table पे बेसिकली बॉर्डर भी आ चुका है। तो गाइज इसी तरीके से आप लोग इसकी जितनी वैल्यू बढ़ाते जाएंगे आपका जो बॉर्डर है वो उतना ही बड़ा होता जाएगा। जैसा कि अभी यहाँ पर 1 लिखा हुआ है, अगर मैं इसको 10 कर देता हूँ और बूम गाइज आप देख सकते हैं जो आपके बॉर्डर थे वो, वो पहले से काफ़ी ज़्यादा बड़े हो गए हैं। इसी तरीके से अगर मैं इसको दोबारा 1 करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये दोबारा वैसा ही हो गया है। अब इसके जो बॉर्डर का साइज़ है वो बेसिकली कम है, तो आप इसको जितना ज़्यादा करते जाएंगे तो आपके बॉर्डर का साइज़ उतना बड़ा होता जाएगा। तो गाइस जैसा कि आप लोगों ने देखा है जो आपका table tag है वो बेसिकली आपके पेज के स्टार्ट में आ रहा है। तो गाइस अगर आप लोग चाहते हैं कि ये सेंटर में आए या बेसिकली एंड में आए तो उसके लिए table tag का एक और एट्रीब्यूट होता है अलाइन के नाम से, उससे बेसिकली हम लोग इसको सेंटर में और एंड में कर सकते हैं। और एट्रीब्यूट किसको कहते हैं अगर आपको इसका नहीं पता तो उस पर भी एक लेक्चर में पढ़ा चुका हूँ, आप उस लेक्चर को भी जाके देख सकते हैं। तो गाइज मैं यहाँ पर एट्रीब्यूट लिखूंगा अलाइन के नाम से और इधर मैं लिख दूंगा सेंटर। और बूम गाइज आप देख सकते हैं जो हमारा table था वो बेसिकली सेंटर में आ चुका है। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर राइट लिखूंगा तो गाइज आप देख सकते हैं जो बेसिकली अब आपका table है वो राइट पे आ चुका है। तो गाइज अब मैं बेसिकली दोबारा अपने table को सेंटर में कर देता हूँ। और गाइज जैसा कि आप लोगों ने देखा है जो हमारा table का कंटेंट है, table का कंटेंट मतलब ये जो जॉन, 10, ए, बी, 12, एल एन, ये बेसिकली हमारा table का कंटेंट है। तो गाइज अगर आप लोग अपने table को कंटेंट को सेंटर में करना चाहते हैं तो उसके लिए भी एक प्रॉपर्टी है अलाइन के नाम से। तो मैं आपको इसको यूज़ करके दिखाता हूँ ताकि आपको इसकी ज़्यादा बेहतर समझ आ जाए। तो गाइज अगर मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरा 10 है ये बेसिकली सेंटर में शो हो तो मैं यहाँ पर लिखूंगा अलाइन सेंटर।
और बुम गाइज आप देख सकते हैं जो हमारा 10 है वो बेसिकली सेंटर में आ चुका है और जो हमारा 12 है वो बेसिकली स्टार्ट में ही है। इसी तरीके से जिस जिस प्रॉपर्टी को आप लोग सेंटर में दिखाना चाहते हैं आप उसके साथ बेसिकली सेंटर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली गाइस मैं एग्जांपल को क्लियर करने के लिए ये एल एन के एन ज़्यादा डाल देता हूँ। और वो गाइस आप देख सकते हैं जो हमारा 10 और 12 था वो बेसिकली सेंटर में आ चुका है। अब गाइस अगर आप जॉन को चाहते हैं वो सेंटर में आए तो गाइस मैं जॉन के साथ यहाँ पर लिख दूंगा अलाइन सेंटर और बुम गाइस आप देख सकते हैं जो हमारा जॉन था वो भी बेसिकली सेंटर में आ चुका है। अगर आप चाहते हैं इसको एंड में दिखाना जॉन को तो गाइस आप यहाँ पर एंड लिखेंगे और आप देख सकते हैं जो हमारा जॉन था वो बेसिकली अब एंड में जा चुका है। तो गाइस इसी तरीके से अगर आप लोग table के कंटेंट को सेंटर में, स्टार्ट में या एंड में करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं। तो गाइस अब मैं बेसिकली आपको बताऊंगा कि अगर आप लोग अपने table की विड्थ को सेट करना चाहते हैं तो वो बेसिकली आप लोग कैसे कर सकते हैं। तो गाइस table का एक और एट्रीब्यूट होता है विड्थ के नाम से, और गाइस इधर मैं लिखूंगा 100%। और बूम गाइस आप देख सकते हैं जो आपका table था वो बेसिकली जितना स्क्रीन का साइज था उतना हो चुका है। तो अगर आप लोग table की विड्थ को 100% लिखेंगे तो जितना भी आपका स्क्रीन का साइज होगा आपका table बेसिकली उतना हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ 70% तो गाइस आप देख सकते हैं जो आपका table है वो बेसिकली छोटा हो चुका है। इसी तरीके से अगर मैं 50% लिखता हूँ तो आप देख सकते हैं जो आपका table था वो मज़ीद छोटा हो चुका है। तो गाइस इस तरीके से आप लोग बेसिकली अपने table की विड्थ को भी हैंडल कर सकते हैं। तो गाइस ये तो हमने बात कर ली कि अगर आप लोग table की विड्थ को सेट करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे। लेकिन गाइस अगर आप लोग table के कॉलम की विड्थ सेट करना चाहते हैं, अब मैं बेसिकली आपको बताऊंगा कि आप लोग वो कैसे करेंगे। table के कॉलम का मतलब रोल नंबर एक पूरा कॉलम है, इसकी विड्थ को बेसिकली अगर आप लोग एडजस्ट करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे। तो गाइस आप जिस भी table के कॉलम की विड्थ को एडजस्ट करना चाहते हैं तो आप बेसिकली उसकी हेडिंग के साथ विड्थ का एट्रीब्यूट लिखेंगे। और गाइज यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 40% और बूम गाइज आप देख सकते हैं जो आपके रोल नंबर का कॉलम था उसकी विड्थ बेसिकली 40% हो चुकी है। अगर गाइज मैं यहाँ पर लिखूंगा 80% और बूम गाइज आप देख सकते हैं अब आपका जो रोल नंबर का कॉलम है उसकी विड्थ जो है वो बेसिकली 80% हो चुकी है। इसी तरीके से आप जिस भी कॉलम की विड्थ को सेट करना चाहे आप बेसिकली उसके साथ विड्थ का एट्रीब्यूट देंगे और आप उसकी कितनी विड्थ रखना चाहते हैं वो बताएंगे तो आपकी विड्थ जो है वो ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगी। जैसे अब मेरा जो रोल नंबर का कॉलम है उसको मैंने 40% दे दिया है और जो मेरा क्लास का कॉलम है उसको बेसिकली मैंने 20% दे दिया है। तो बूम गाइज आप देख सकते हैं ये ऑटोमेटिकली अपने आप को एडजस्ट कर चुका है। तो I hope guys आपको कॉलम की विड्थ को कैसे सेट करना है इसकी भी समझ आ चुकी होगी। तो गाइज जैसा कि आप लोगों ने देखा है जो हमारा table है बाय डिफ़ॉल्ट बेसिकली उसका वाइट कलर है। तो अगर आप लोग इसका बैकग्राउंड का कलर चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी गाइज एक एट्रीब्यूट है बीजी कलर के नाम से। तो गाइज हम बीजी कलर को बेसिकली यूज़ करके table का कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा बीजी कलर और गाइज यहाँ पर मैं लिख देता हूँ येलो। और बूम गाइज आप देख सकते हैं जो हमारा table था उस, उसका पहले बेसिकली कलर वाइट था और अब येलो हो चुका है। अब जो भी कलर का नेम वहां पर लिखेंगे वो कलर यहाँ पर ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा। तो गाइज ये तो बेसिकली मैंने आपको बता दिया कि आप लोग table के कलर को कैसे चेंज कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं table की किसी रो के कलर को चेंज करना, जैसे आप लोग की जो फर्स्ट रो है अगर आप लोग इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे, अब मैं आपको बेसिकली ये बताऊंगा। तो गाइज जो मेरी पहली रो है उसके साथ मैं लिखूंगा बीजी कलर और गाइज यहाँ पर बेसिकली अब मैं इसको रेड कलर दे दूंगा। और बूम गाइज आप देख सकते हैं जो हमारी फर्स्ट रो है जिसको मैंने रेड कलर दिया था उसका कलर बेसिकली रेड हो चुका है। तो गाइज इसी तरीके से अगर आप लोग चाहते हैं किसी एक सेल का कलर चेंज करना, जैसे कि एल एन एक सेल है, अगर आप लोग खाली इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे। तो गाइज मैं इस बीजी कलर को कॉपी करता हूँ और गाइज क्योंकि बस मैं एल एन का कलर चेंज करना चाहता हूँ तो मैं बीजी कलर बस एल एन के साथ लिख दूंगा और अपने कलर को मैं कर देता हूँ ऑरेंज। और बूम गाइज आप देख सकते हैं जो हमारे इस सेल का बैकग्राउंड कलर है वो बेसिकली ऑरेंज हो चुका है। तो I hope guys आपको इसकी भी समझ आ चुकी होगी। और गाइज जैसे कि अब आप लोग देख सकते हैं ये जो नेम है, ये जो जोन है, ये बेसिकली बिल्कुल हमारे बॉर्डर्स की जो लाइन है उसके साथ ही जुड़ा हुआ है। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि इनके दरमियान बेसिकली स्पेसिंग की जाए तो उसके लिए एक एट्रीब्यूट होता है सेल पैडिंग के नाम से, हम उसको बेसिकली यूज़ करके इस गैप को बढ़ा सकते हैं। तो मैं आपको इसको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ ताकि आपको इसकी ज़्यादा बेहतर समझ आए। तो गाइज मैं यहाँ पर लिखूंगा सेल पैडिंग और बूम गाइज आप देख सकते हैं अब जो हमारा गैप है बॉर्डर्स के दरमियान वो बेसिकली बढ़ चुका है। आप जितना इसको बढ़ाएंगे आपका जो गैप है वो बेसिकली उतना ही बढ़ता जाएगा। तो I hope guys आपको इसकी समझ आ चुकी होगी। और गाइज अब बेसिकली हम लोग बात करेंगे सेल स्पेसिंग के बारे में। तो गाइज सेल स्पेसिंग बेसिकली क्या होता है? तो गाइज ये जो बेसिकली सेल है अगर आप इसके बॉर्डर के दरमियान बेसिकली स्पेसिंग देना चाहते हैं तब आप लोग बेसिकली सेल स्पेसिंग का यूज़ करते हैं। अभी जब मैं आपको इसको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा तो आपको इसकी ज़्यादा बेहतर समझ आ जाएगी।
तो गाइज मैं यहाँ पर लिखूंगा सेल स्पेसिंग और इसकी वैल्यू दे दूंगा 10। और बूम गाइज आप देख सकते हैं जो अब आपके सेल है उसके दरमियान में बेसिकली स्पेस आ चुकी है। ये स्पेस आप देख सकते हैं, आप जितना इसको ज़्यादा करेंगे आपकी स्पेस उतनी ज़्यादा होती जाएगी। और गाइज आप देख सकते हैं आपकी स्पेस जो है वो पहले से भी ज़्यादा हो चुकी है। तो आई होप गाइज आपको सेल स्पेसिंग की भी समझ आ चुकी होगी। तो गाइज ये था बेसिकली हमारा table tag. I hope guys आपको table tag की समझ आ चुकी होगी। इसमें कोई भी कंफ्यूजन हो किसी भी हवाले से आप मेरे से डायरेक्ट इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। उसका नाम और लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। और अगर आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछना चाहे तो वो भी मेरे से पूछ सकते हैं। और इसका जो code है वो बेसिकली मेरी वेबसाइट में मौजूद होगा, तो आपने किसी भी हवाले से परेशान नहीं होना। So thank you so much guys, you all have a good day.